प्रेंट्स एपी मॉनिंग नमस्कार आप सभी साथियों को आपके अपने यूट्यूब चैनल डक्टर फलाहारी ये सेंटर में हमें एक बार पुना स्वागत करते हैं फ्रेंट्स हम लिकम करते हैं फ्रेंट्स आज हम आपके साथ एक एक पर्सन हमारे पास आए जिनकी एज इस समय करीब 42 के आज पास होगी फ्रेंट्स वह हमारे पास आए और लगभग वह 8 से 10 साल हो गया वह एलर्जिक साइनोसाइटिस से उगरसित थी उसके लिए मैंने कई प्रकार के इरिंबिक सेलेक्ट किया उनको दिया और करीब साइट में उनको इलर्जी के समस्या रहती है उनका नोज्ल ब्लाक हो जाता है इसके साथ उनको लगभ और भी बहुत साइट तकलीफ रहती है जिसे पहनी सोना smiling होना जलन होना कई चीज़ें हमने देखा हुआ प्रका कि उनकी पीमारी ऋघ्र साइट है और उनको ऐलर्जी स संबंधीत है और खासकर उनको ऐसी चीजों से इलरजी है जो नम हवा हो ठंडी हवा हो नम आप ठंडी दोनों में आंतरे फ्रेंट से नम में जिस Мक आपका पानी की कुछ बूढें हुह यहिंकि पानी के साथ हो और ठंडी हवा जिसमें से dryness हो friends, यानि कि ठंड तो हो लेकर उसमें नमी ना हो, इध्यान रखेंगे friends, तो ऐसे condition में उनको बहुत जाले लजी बढ़ जाते थी, कई छीके आते थी और बहुत लंबे समसूर गरसी थे, इसके लिए मैंने कई रेमडीज दिया friends, जो लक्षान म के नाम से भी इसको जानते है friends, और यह बहुत ही अच्छी, sorry, friends, यह mustard है, और निशी तो भी wild mustard के नाम से जानी जाती है, इससे बनी ही remedy है, इसका six CH में इनको हमने देना शुरू किया, और इसके साथ क्योंकि friends, यह जो remedy है, इसकी विश्यस्ता यह है कि गर्म चीज apply करने से, इसके साथ में चुरू करने के बाद हमने देखा कि उनको left-sided समस्या है और उनकी जो remedy मैच हो रही है, वो सानापिस नाइकरा, यानि कि जिसको पन वायल्ड मस्टर्ड यानि कि जंगली सरसों खहते हैं, इसके साथ मैच हो रही है, क्योंकि friends, जो सानापिस नाइकरा है, इसक जो peculiar symptoms यह है कि गर्म application से आराम होना, यानि कि अगर गर्म तेर लगा दिया जाए, गर्म सेह कर दिया जाए, तो लक्षण कम हो जाते हैं और रिलेक्स हो जाता है, इस आधार पर हम निश्रेम्डी को दिया, और आज पुरी तरीके से स्वस्थ हैं, फिट हैं, और हेल्दी ल झाल मुदा दो जानिक्ट मुदाओ दिध